Hello SGTB students, I am Harshita, your English teacher. Today we will revise unit test syllabus. इस सिलेबस में है आपका chapter six subject and predicate. Student subject and predicate से पहले आपको पता ना होना चाहिए सेंटेंस क्या होते हैं। सेंटेंस क्या होते हैं? ग्रुप ऑफ वर्ड्स होते हैं जो एक कंप्लीट सेंस बनाते हैं, उन्हें हम सेंटेंस बोलते हैं। और सेंटेंस के ही दो पार्ट है, सब्जेक्ट एंड प्रेडिकेट। इन दोनों से ही मिलके हमारा सेंटेंस बनता है। अब आता है सब्जेक्ट क्या होता है। सब्जेक्ट क्या होता है? हमारा मेन वर्ड होता है, जो हम words we speak in a sentence, जो वर्ड्स हम सेंटेंस के अंदर बोलते हैं वो हमारे क्या होते हैं? सब्जेक्ट। एंड प्रेडिकेट क्या होता है? Is what we speak about the subject, मतलब सब्जेक्ट के बारे में जो हम बोलते हैं वो क्या है? हमारा प्रेडिकेट। और जो मेन वर्ड होता है वो हमारा सब्जेक्ट होता है। जैसे हम देखते हैं example, birds fly in the sky, the girl is combing her hair, the baby is sleeping, the teacher gave us homework. Student इसमें क्या है? Birds fly in the sky, birds हमारी क्या है? सब्जेक्ट है। एंड बर्ड क्या कर रही है? Fly in the sky means वो स्काई में उड़ रही है, uh, उड़ती है तो वो फ्लाई इन the sky हमारा प्रेडिकेट हो जाएगा। The girl is combing her hair में देखो गर्ल क्या है? हमारी सब्जेक्ट है, कॉम कर रही है अपने हेयर को तो वो उसका प्रेडिकेट। इसी तरह the baby हमारा सब्जेक्ट, स्लीपिंग प्रेडिकेट, टीचर हमारा सब्जेक्ट है, गेव अस होमवर्क हमारा प्रेडिकेट। ए पार्ट में आपको करना है underline the subject in this sentence. जैसे रश्मि इज लर्निंग डांस, इसमें रश्मि हमारी क्या है? सब्जेक्ट है और लर्निंग डांस हमारा क्या है? प्रेडिकेट। ये आपको ए पार्ट करना है। इसी तरह आपको इसका बी पार्ट करना है एंड सी पार्ट में आपको जैसे सेंटेंस बनाना है, आर क्लास है, आर क्लास से क्या बनाएंगे हम? Is going to for a picnic बन गया। देयर से क्या बना रहे हैं? There are animals in the zoo. इस तरह से स्टूडेंट्स ये आपको चैप्टर सिक्स रिवाइज करना है फॉर यूटी। Thank you.